लेते हैं। रिकॉर्डिंग हमारी स्टार्ट हो गई है एंड बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से हम स्टार्ट करते हैं GIT system, gastro intestinal system, और इसमें हम पढ़ेंगे अ, सारी जीआईटी रिलेटेड डिजीजेस पढ़ेंगे और उसके साथ हम पढ़ेंगे जो लीवर के साथ हमारी आती हैं।
ਰਹਿਣ ਦਿਓ।
और लीवर को मैं काफ़ी आपको अच्छे तरीके से पढ़ाऊंगा। आपको जो आपने एक टेस्ट का नाम सुना होगा एलएफटी, लिवर फंक्शन टेस्ट, तो मैं आपको इंशाल्लाह वो सिखाऊंगा कि आप एलएफटी को किस तरह कर सकते हो कि अगर आपके पास कोई पेशेंट का एलएफटी आता है तो आप उसको किस तरह अप्रोच करोगे और आप उसको किस तरह डायग्नोज कर सकते हो। ठीक है, तो काफी बातें हम इसमें सीखेंगे और बहुत इंपॉर्टेंट सिस्टम है। अगर आप हमारे साथ नहीं भी कंटिन्यू करोगे, लेकिन मेरा आपको सबको यही मशवरा है कि आप इसको खुद लाजमी पढ़ना बाद में। ठीक हो गया, तो खैर हम स्टार्ट करते हैं। अब जो आपका पेज नंबर है first aid का, सब आपके सामने first aid खुली हुई है, तो ये तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ पेज नंबर है और यहाँ से ये स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, यहाँ से ये स्टार्ट हो रहा है और सबसे पहले जो पहला पेज है, सबसे पहले हम करते हैं एम्ब्रियोलॉजी। अब एम्ब्रियोलॉजी का जो पहला पेज है इसमें कोई खास बात नहीं है, तो इसको हम बाद में करते हैं। जो अब खास बात है, जो खास बात है वो यहाँ से स्टार्ट हो रही है and that is ventral wall defect. Ventral wall defect का क्या क्या होते हैं, इससे क्या क्या मसले आते हैं, इसको हम पढ़ते हैं। और पेज नंबर सारे खोल के रखें, तीन सौ सड़सठ, थ्री सिक्सटी सेवन पेज नंबर है। अगर आप वाकई पढ़ने बैठे हैं तो आप अपने सामने बुक रखें, एक दो पॉइंटर रखें ताकि आप जो भी चीजें हैं आप उनको हाईलाइट कर सकें। ठीक है, तो तीन सौ जो सड़सठ पेज है आप उसको खोल के सामने रखें और हम यहाँ से पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ठीक हो गया, तो हम इसमें पढ़ेंगे Gastroschisis और omphalocele पढ़ेंगे, लेकिन इसको, इसको अब मैंने आपको बुक दिखा दिया तो हम एक नया नोट क्रिएट कर लेते हैं और यहाँ से हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बहुत आसान है लेकिन इंटरेस्टिंग भी है काफी। और आपकी मतलब अगर आप यहाँ से इसको, इसको अच्छे तरीके से कर लेते हो, अगर आप यहाँ से इसको अच्छे तरीके से कर लेते हो तो इंशाल्लाह आपका जो पेडियाट्रिक्स है वो भी हो जाएगा। ठीक है, जो पेडियाट्रिक्स के ये जो टॉपिक्स हैं ये सारे पेडियाट्रिक्स के टॉपिक हैं, तो आपकी पेडियाट्रिक्स भी काफी हद तक यहाँ से हो जाएगी इंशाल्लाह। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले। अब देखो, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि हम पढ़ने के क्या लगे हैं। तो आज हम स्टार्ट करते हैं, आज हम स्टार्ट करते हैं एम्ब्रियोलॉजी से। ठीक है, आज हम स्टार्ट करते हैं Embryology of GIT से। अब एम्ब्रियोलॉजी में क्या क्या चीजें आती हैं, एम्ब्रियोलॉजी में आपको पता है कि जो first aid है, first aid हमें वो चीजें बताएगी जो कि वाकई ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, मतलब कि वो इधर उधर हमें नहीं घुमाएगी, जो वाकई इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और जो क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वही हमें बताया जाएगा। तो उनको हम अच्छे तरीके से कर लेंगे तो it is more than enough for any exam in the world. Okay, तो हम स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले है जी हमारा ventral wall defect. अब आप सबके जहन में आ रहा होगा कि यार ventral wall होती क्या है। अब सबसे पहले तो हम ये सीखते हैं कि ventral wall होती क्या है। तो आप माशाल्लाह सारे एक इंसान हो, तो इंसानों में जो सामने वाली उसकी कैविटी है, जो सामने वाली वॉल है, उसको हम कहते हैं ventral wall. डॉक्टर अहमर पूछ रहे हैं जी पेज नंबर क्या है? पेज नंबर है तीन सौ सड़सठ, ठीक है, थ्री सिक्सटी सेवन पेज नंबर है जो मेरे पास एडिशन है दो हज़ार बाईस का, बाकी आप अपने अपने हिसाब से देख लें। तो जो ventral wall है, ventral wall कौन सी होती है कि हम सब इंसान है और हमारे सामने वाली जो वॉल है, जहाँ जो हमारी एब्डोमिनल कैविटी है, जो हमारी चेस्ट कैविटी है, ये सारी क्या है, ये हमारी ventral wall है। अब इसमें कोई डिफेक्ट आ जाए, अब इसमें कोई डिफेक्ट आ जाए तो क्या क्या मसले आते हैं। तो ventral wall defect क्या होता है, इसको जरा हम पढ़ते हैं। अब आप कहते हैं कि यार ये जो वेंट्रो ventral wall है, जो हमारे सामने वाली वॉल है, ये किन किन चीजों से बनती है। तो आपने याद रखना है कि ये तीन फोल्ड्स होते हैं। जब हम जब हम छोटे बच्चे थे, जब हम माँ के पेट में थे, तो हमारे तीन फोल्ड्स थे। वो कौन कौन से फोल्ड्स थे?
एक जो नंबर वन था उसको हम कहते हैं रोस्ट्रल फोल्ड। उसको हम क्या कहते हैं? रोस्ट्रल फोल्ड कहते हैं। इसको जरा अच्छे से समझ लेना, स्टूडेंट यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। सबसे पहला जो फोल्ड होता है वो होता है रोस्ट्रल फोल्ड। वो क्या होता है? रोस्ट्रल फोल्ड होता है, और ये मोस्टली हमारी चेस्ट कैविटी बनाता है। ये मोस्टली क्या बनाता है? चेस्ट कैविटी बनाता है। जी जी मैं आपको बुक सेंड कर दूंगा, पीडीएफ की बुक सेंड कर दूंगा, टेंशन नहीं रही। फिलहाल फिलहाल आप सीखें यहाँ पे कि मैं क्या पढ़ाना चाह रहा हूँ आपको, आपका काफी फायदा होगा। तो देखें रोस्ट्रल जो फोल्ड होता है, जो रोस्ट्रल फोल्ड होता है वो हमारी चेस्ट कैविटी बनाता है, जिसको हम छाती भी कहते हैं, ठीक है। जो चेस्ट कैविटी वो कौन बनाता है? रोस्ट्रल फोल्ड बनाता है। उसके बाद जो हमारे एब्डोमिनल कैविटी है, एब्डोमिनल कैविटी में जो मोस्ट ऑफ पोर्शन है वो कौन बनाता है? उसको हम कहते हैं लेटरल फोल्ड। उसको हम क्या कहते हैं? लेटरल फोल्ड कहते हैं। अब जो हमारी एब्डोमिन कैविटी है, जो हमारा पेट है, वो किससे बनता है? वो बनता है लेटरल फोल्ड से। और ये जो लेटरल फोल्ड है इसको हम एब्डोमिनल फोल्ड भी कहते हैं, इसको हम एब्डोमिनल फोल्ड भी कहते हैं। आगे जाकर मैं आपसे पूछता हूँ और आपको ये भूलना नहीं चाहिए। उसके बाद आगे है जी कि आपका आता है कॉडल फोल्ड। जो कॉडल फोल्ड है वो हमारा जो एब्डोमेन का नीचे वाला हिस्सा है, मतलब कि जहां पे ब्लैडर पड़ा होता है वो वाला हिस्सा बनाता है, तो उसको हम कहते हैं कॉडल फोल्ड। कॉडल का मतलब क्या होता है? टेल, ठीक है, कि जो हमारा दुम की तरफ है, टेल पोर्शन है। तो कॉडल फोल्ड हमें क्या बनाता है? कॉडल फोल्ड हमारा बनाता है जो एब्डोमेन है उसका निचला हिस्सा बनाता है। तो मैंने अभी तक सिर्फ आपको ये बताया कि यार जो इंसान होता है इसकी जो सामने वाली वॉल होती है वो तीन फोल्ड से मिलकर बनी होती है। Number one is rostral fold, second one is lateral fold, third one is caudal fold. अब जो रोस्ट्रल फोल्ड होता है ये हमारे हेड की तरफ होता है, ये क्या होता है? हेड की तरफ होता है। और इसमें अगर इसमें कोई डिफेक्ट आ जाए, अगर इसमें कोई मसला आ जाए तो क्या होता है? अगर इसमें कोई मसला आ जाए तो हमने सी, उसमें सीवीएस पे पढ़ा था कि स्टर्नल डिफेक्ट्स आते हैं। स्टर्नल डिफेक्ट्स आपको सबको पता है कि आपकी चेस्ट कैविटी में एक बोन होती है जिसको हम क्या कहते हैं? स्टर्नम कहते हैं। तो जब आपको स्टर्नल डिफेक्ट आएगा, मतलब कि जो आपकी स्टर्नम होगी वो डिफेक्टिव होगी, या आपकी जो चेस्ट कैविटी वो डिफेक्टिव होगी, तो क्या होगा? जो मरीज होगा उसको एक बीमारी होगी, उसको हम कहते हैं एक्टोपिया कार्डिस। उसको हम क्या कहते हैं? एक्टोपिया कार्डिस। अब हमने यहाँ पे ये नहीं पढ़ना, ये तो सीवीएस में हमने पढ़ा था, सिर्फ मैं आपको बता रहा हूं कि जो एक्टोपिया कार्डिस से क्या होती है। तो एक्टोपिया कार्डिस में आपने याद रखना है कि जो पेशेंट होगा, जो पेशेंट होगा उसका जो हार्ट होगा, जो उसका दिल होगा, वो हमें बाहर से नजर आ रहा होगा। जो उसकी चेस्ट कैविटी है उसमें हमें दिल उसका ऊपर से नजर आ रहा होगा, ठीक है। तो patient heart will be outside, मतलब कि वो आउटसाइड होगा, किसकी आउटसाइड होगा? चेस्ट कैविटी के। मतलब कि जाहिर बात है कि अल्लाह ताला ने दिल को चेस्ट कैविटी के अंदर रखा है, लेकिन अगर वो बाहर निकल आए तो इसको हम कहते हैं एक्टोपिया कार्डिस। और ये क्यों होता है? It is due to defect in rostral fold. ये एमसीक्यूज है। रोस्ट्रल फोल्ड में डिफेक्ट आएगा तो कौन सी बीमारी होगी कि जो मरीज होगा, जो बच्चा पैदा होगा, उसमें उसका जो दिल होगा वो हमें बाहर से नजर आ रहा होगा, वो बाहर निकला होगा, इसको हम कहते हैं एक्टोपिया कार्डिस। उसके बाद हम आगे चलते हैं और आगे है जी आपका लेटरल फोल्ड। अब लेटरल फोल्ड क्या बनाता है? आपका एब्डोमेन। तो जब लेटरल फोल्ड में डिफेक्ट आएगा तो जाहिर बात है कि आपका जो एब्डोमिनल की वॉल है, जो एब्डोमिनल की Ventral wall है, जो सामने वाली वॉल है, वो नहीं बनेगी, वो उसमें कोई होल रह जाएगा, उसमें कोई गैप रह जाएगा। तो जब उसमें गैप रह जाएगा तो आपको दो डिजीजेस हो सकती हैं। उन दो डिजीजेस को हम कहते हैं गैस्ट्रो Gastroschisis, Gastroschisis कहते हैं और Omphalocele कहते हैं। अब मैं आपको फिलहाल ये नहीं बताऊंगा क्योंकि अभी हमने ये पढ़नी है। तो Omphalocele एंड Gastroschisis.
उसके बाद तीसरे नंबर पे आता है आपका कोडल फोल्ड। अब जो कोडल फोल्ड है, कोडल फोल्ड आपका बनाता है जो अब्डोमेन का नीचे वाला हिस्सा है, ठीक है, जो आपके पेल्विक एरिया, पेल्विक एरिया वाला Ventral wall है। तो जो कोडल फोल्ड का जब डिफेक्ट होगा तो क्या होगा, ब्लैडर एक्सिस्ट्रोफी। ब्लैडर क्या होगा, ब्लैडर हमें बच, जब बच्चा पैदा होगा तो उसका जो यूरिनरी ब्लैडर होगा वो हमें ऊपर से ही नजर आ रहा होगा, तो उसको क्या होगा, ब्लैडर एक्सिस्ट्रोफी, एक्सिस्ट्रोफी होगा। तो ये आपके एमसीक्यू है तीनों कि अगर रोस्ट्रल फोल्ड में डिफेक्ट आ जाए तो क्या होगा कि उस पेशेंट का जो बच्चा पैदा होगा उसका दिल हमें थोड़ा सा ऊपर निकला होगा, बाहर निकला होगा और वो ऊपर से नजर आ रहा होगा। उसके अलावा अगर लेटरल फोल्ड में डिफेक्ट आ जाता है तो omphalocele और Gastroschisis होगा, उसको हम पढ़ते हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पे आता है कोडल फोल्ड, और अगर कोडल फोल्ड का डिफेक्ट आ जाए तो क्या होगा कि जो ब्लैडर होगा, जो ब्लैडर होगा उसकी एक्सिस्ट्रोफी हो जाएगी। वो जो ब्लैडर होगा वो बाहर निकला हुआ होगा, हमें ऊपर से नजर आ रहा होगा कि यार ये बच्चे का ब्लैडर है, ठीक हो गया। तो ये सारे क्या हैं, they are developmental defects. तो जब बच्चा माँ के पेट में था तब ये डिफेक्ट आए थे। ओके, अब आप कहते हैं कि यार अच्छा थोड़ी थोड़ी हमें समझ आ गई है, लेकिन अभी तक Gastroschisis और omphalocele की समझ नहीं आई, तो इसको जरा हम अभी समझ लेते हैं, बहुत आसान है। जो Gastroschisis होता है, पहले हम पढ़ते हैं omphalocele, मैं आपको इसकी पिक्चर दिखाऊंगा, आपको ये हंड्रेड परसेंट समझ आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं omphalocele. अब जो omphalocele होता है ये क्या होता है, जो omphalocele होता है ये क्या होता है, तो जो omphalocele होता है आपने याद रखना है कि it is, देखो मैं आपको ना सिंपल करके बताता हूँ। देखो आपने एक चीज याद रखनी है, जब हम बच्चे थे, जब हम माँ के पेट में थे तो हमारी जो अम्बिलिकल थी, ठीक है, जो हमारी अम्बिलिकस थी, जो जिसको हम उर्दू में नाफ भी कहते हैं, ठीक है, जो हमारी अम्बिलिकस थी, अब उस पे ना एक, इसको हम कहते हैं अम्बिलिकल रिंग, जो एक ना अम्बिलिकल रिंग होती है, जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो एक अम्बिलिकल रिंग रिंग होती है, और यहाँ पे फर्ज करो पड़ा हुआ था, कौन सा फोल्ड पड़ा हुआ था, अब्डोमिनल फोल्ड, या फिर हम उसको क्या कहते हैं, लेटरल फोल्ड भी कहते हैं, या हम उसको क्या कहते हैं, लेटरल फोल्ड, या फिर अब्डोमिनल फोल्ड भी कहते हैं। अब आपने याद रखना, ये सबसे, या इसमें कंफ्यूजिंग पॉइंट यही है सिर्फ, बाकी आसान है बिल्कुल। जो आपका होता है, अल्लाह भला करे, जो लेटरल फोल्ड होता है, जो अब्डोमिनल फोल्ड होता है, उसने माइग्रेट करना था, जब आप माँ के पेट में थे तो वो माइग्रेट करता है, करता है, और किसके साथ फ्यूज हो जाता है, अम्बिलिकल, अम्बिलिकल रिंग के साथ। ये आपकी अम्बिलिकल रिंग है, ठीक है, ये क्या है, अम्बिलिकल रिंग है, और उस ये क्या है आपका लेटरल फोल्ड है, ये क्या है, लेटरल फोल्ड है। इन जो लेटरल फोल्ड था इसने माइग्रेट करना था, करना था, और किसके पास पहुंचना था, अम्बिलिकल रिंग के पास, ताकि ये क्या करें, फ्यूज करें, और आपकी जो Ventral wall है अब्डोमेन की, ताकि आपकी जो पेट की सामने वाली दीवार है वो बन जाए। इस तरह आपकी Ventral wall बनती है अब्डोमेन की। अब जाहिर बात है कि एक किस्मत का मारा बच्चा है, उसकी किस्मत ही खराब है, तो उसमें क्या होगा, फर्ज करो उसका जो लेटरल फोल्ड है, जो उसका लेटरल फोल्ड है वो सही तरह फ्यूज नहीं हो पाएगा। जब अगर वो फ्यूज नहीं हो पाता अम्बिलिकल रिंग से तो उसको क्या हो जाएगा, omphalocele. अब आप कहते हैं कि यार हमें सही तरह समझ नहीं आई, तो इसको हम जरा पढ़ते हैं, फिर आपको ये और ज्यादा समझ आएगी, ठीक है। तो जो omphalocele होती है इसकी डेफिनेशन क्या है, it is failure of, it is failure of, it is failure of lateral wall, ठीक है, लेटरल वॉल या फिर आप कह लो लेटरल फोल्ड, जो लेटरल वॉल या lateral fold to migrate, to migrate to umbilical ring, to migrate, to umbilical ring, कि अगर जो हमारे लेटरल वॉल है या जो हमारा अपना है वो लेटरल फोल्ड, अगर वो अम्बिलिकल कॉर्ड तक ना पहुंच पाए तो क्या हो जाएगा पेशेंट को ओम्फेलोसील। तो माइग्रेट टू अम्बिलिकल कॉर्ड, ठीक है, migrate umbilical ring, umbilical ring कह लें कि अम्बिलिकल रिंग तक अगर वो नहीं पहुंच पाता तो क्या हो जाएगा ओम्फेलोसील। अब जाहिरी बात है कि अगर क्या होगा, अगर उसका पेट नहीं बनेगा, जो मरीज है, जो हम बच्चा पैदा हुआ है, अगर उसका ventral wall ही नहीं बनेगी तो क्या होगा, उसके जो पेट में जो जितनी भी चीजें होंगी वो हमें बाहर आ जाएंगी, वो बाहर आ जाएंगी और हमें बाहर से नजर आ रही होंगी। तो इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, ओम्फेलोसील। अब मैं आपको इसकी पिक्चर दिखाता हूँ, फिर आपको ये और ज्यादा समझ आएगी, ठीक है। तो मैंने आपके लिए एक बुक से पिक्चर निकाली थी, जरा हम उसको इंसर्ट कर लेते हैं और फिर आपको इसकी ना क्लियर कट समझ आ जाएगी। तो ये है जी आपका ओम्फेलोसील। आई थिंक आपकी बुक पे भी ये डायग्राम बनी हुई है, तो आप अपनी बुक को भी देखो और ये भी डायग्राम देख लो। देखो जब बच्चा पैदा होगा, जब बच्चा पैदा होगा तो क्या हुआ, उसके चूंकि जो अब उसकी जो लेटरल वॉल थी वो डिफेक्टिव थी, जो उसका लेटरल फोल्ड था वो अम्बिलिकल रिंग तक माइग्रेट नहीं कर पाया, तो क्या होगा कि उसका जो अब्डोमिनल कंटेंट है, ये उसकी स्टमक पड़ी हुई है, ये उसके इंटेस्टाइन पड़े हुए हैं, और वो क्या आए हुए हैं, वो बाहर आए हुए हैं। और ये हमें कब मिलता है, बच्चा पैदा ही इस तरह होगा, ठीक है, बच्चा पैदा ही, पैदा ही इस तरह होगा। तो ये पीडियाट्रिक्स में भी आपने पढ़ना है, तो कोशिश करें कि आप इसको अच्छे तरीके से यहाँ पढ़ लें ताकि आपको पीडियाट्रिक्स में ज्यादा मसला ना हो। तो ओम्फेलोसील हम किसको कहते हैं कि अगर हमारा, अगर हमारा लेटरल फोल्ड हमारी अम्बिलिकल रिंग के साथ फ्यूज ना कर पाए तो क्या होता है, पेशेंट को ओम्फेलोसील हो जाता है। सिंपल सी बात है। अब आप कहते हैं कि यार अच्छा इसमें और क्या क्या चीजें होती हैं, तो आपने एक चीज याद रखनी है जो कि इसका डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है कि it is surrounded by peritoneum, it is surrounded by peritoneum. जो ओम्फेलोसील है it will be surrounded by peritoneum. इसमें जितना भी कंटेंट होगा, मतलब जो स्टमक बाहर निकली होगी, जो इंटेस्टाइन बाहर निकले होंगे, उनके इर्द गिर्द एक मेम्ब्रेन होगी, उनके इर्द गिर्द क्या होगी, एक मेम्ब्रेन होगी। और कौन सी मेम्ब्रेन होगी, पेरिटोनियम मेम्ब्रेन। और ये इंपॉर्टेंट बात है, आपसे पूछा जाएगा कि बताएं यार कि जो ओम्फेलोसील है ये क्या किसी मेम्ब्रेन से सराउंडेड होता है, तो आपने कहा ना हाँ, ये पेरिटोनियम मेम्ब्रेन से क्या होता है, सराउंडेड होता है। It is surrounded by peritoneum membrane. और उस आपको मतलब जब आप उस बच्चे को देखोगे तो ये जो मेम्ब्रेन होगी आपको कैसे नजर आएगी, लाइट ग्रे, ठीक है, light grey, light grey shiny, ठीक है, लाइट ग्रे शाइनी सैक, आपको एक मतलब हल्का सा ग्रे कलर का शाइनी सा सैक नजर आएगा बच्चे के पेट में, और आप समझ जाओगे कि इसको क्या है, इसको ओम्फेलोसील है। इसको क्या है जी, ओम्फेलोसील है। अब आप कहते हैं कि यार ये हुआ क्यों है, मतलब अच्छा, चलो हमें समझ आ गई कि ओम्फेलोसील तो हो गया है, लेकिन ये हुआ क्यों है, मतलब वजह क्या बनी है। तो इसकी कॉजेस में हम देख लेते हैं कि इसकी कॉजेस किस किस के साथ एसोसिएटेड है, इसकी एसोसिएशन किस किस के साथ है, या किस किस डिजीज में ये मसला हो सकता है। तो आपको पता है ट्राइसोमी, इसको ट्राइसोमी को अभी तो मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता क्योंकि टाइम कम है, तो इसको हम इंशाल्लाह बायोकेम में पढ़ेंगे, हमने एक दो सिस्टम के बाद वो बायोकेम ही करनी है। तो trisomies of thirteen, thirteen and eighteen, इसको हम क्या भला क्या कहते हैं, जो थर्टीन और एटीन की ट्राइसोमी होती है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं टाउ और एडवर्ड सिंड्रोम, एडवर्ड और टाउ सिंड्रोम। उसके अलावा आपके पास आता है जी बैक विड्थ, ठीक है, उसके बाद क्या आता है, बैक विड्थ बैक विडमैन, ठीक है, बैक विडमैन सिंड्रोम, ये भी हम बायोकेम में पढ़ेंगे। तो इन सिंड्रोम में क्या होता है कि जो बेबी होता है उसको जेनेटिकली प्रॉब्लम आती है, उसको जेनेटिकली प्रॉब्लम आती है और उसका जो पेट होता है वो पेट जो Ventral wall होती है वो सही तरह नहीं बनती, और क्या होता है जो उसके पेट का जितना भी मटेरियल होता है वो बाहर आ जाता है। लेकिन इसमें जो सबसे अहम बात है वो ये है कि it is surrounded by peritoneum, कि इसमें इर्द गिर्द क्या होगा, इसके इर्द गिर्द क्या होगा, पेरिटोनियम होगा। ये सबसे अहम बात है। जो Omphalocele होता है इसमें इर्द गिर्द क्या होता है, पेरिटोनियम की कैविटी होती है, it is surrounded by membrane. अब जरा मुझे सारे बताएंगे, जो हमारे पुराने स्टूडेंट है वो भी जरा बताएं और जो नए स्टूडेंट है वो भी बताएं कि आप क्या समझते हैं कि अगर एक चीज मेम्ब्रेन से कवर्ड है तो वो ड्राई हो जाएगी, वो मतलब डेड हो जाएगी जल्दी, या एक चीज बिल्कुल अनकवर्ड है वो ज्यादा खतरे में है। जी डॉक्टर आयशा सही बता रही हैं, बाकी भी जरा बताएं शाबाश कि अगर एक चीज कवर्ड है, अगर एक चीज किसी मेम्ब्रेन से कवर्ड है तो वो जल्दी आ, उस उसको ज्यादा खतरा है या जो अनकवर्ड है उसको ज्यादा खतरा है। जी डॉक्टर अक्सा, डॉक्टर काशिफ, डॉक्टर मिराज तकरीबन सारे सही बता रहे हैं कि जो अनकवर्ड चीज है उसको ज्यादा खतरा है, ठीक है। तो जाहिर बात है कि चूंकि जो Omphalocele है इसमें क्या होती है, इसमें इर्द गिर्द उसके पेरिटोनियम मेम्ब्रेन होती है, तो जो ये जितने भी बेबी के स्ट्रक्चर होंगे वो डेड नहीं होंगे, वो ड्राई नहीं होंगे, वो जल्दी ड्राई नहीं होंगे। ओके, तो ये बात आपने याद रखने की इसके इर्द गिर्द क्या होता है, पेरिटोनियम कैविटी होती है। बहुत आसान सी बात है। उसके बाद उसने लिखा हुआ है कि अदर स्ट्रक्चरल अबनॉर्मेलिटीज, कि फर्ज करो बेबी को और कोई स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स हैं, और क्या है स्ट्रक्चरल अबनॉर्मेलिटीज हैं। फर्ज करो उसको सीवीएस का मसला है, जो बेबी है उसको फर्ज करें कोई भी एप्स्टीन बार एनोमली है या कोई भी एनोमली है सीवीएस की, उसके अलावा और हमको देख लेते हैं उसमें सीवीएस का हो सकता है या फिर जेनिटो यूरिनरी अबनॉर्मेलिटी है, जेनिटो यूरिनरी है या फिर न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट है। और मुझे जरा सारे शाबाश जल्दी से बताएंगे क्योंकि अभी हमने रिप्रोडक्टिव खत्म किया है, तो मुझे जी बताना जरा कि न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट से हमें कौन सी डिजीज होती है। मतलब न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट पहले तो बताएं कि अगर जो फीमेल होगी, जो प्रेग्नेंट प्रेग्नेंट फीमेल होगी, अगर वो क्या चीज नहीं खाएगी तो उसको न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट होंगे। और मुझे ये भी बता दें कि उससे क्या मसला आएगा। जी डॉक्टर अदनान और डॉक्टर निमरा सही बता रहे हैं कि अगर एक फीमेल अगर एक फीमेल विटामिन बी नाइन यानी कि फोलिक एसिड नहीं लेगी, उसमें फोलिक एसिड की कमी होगी, तो उसको क्या होगा, उसको न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट होगा, उसको क्या होगा, न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट होगा। और न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट से उसको क्या होगा कि जो उसका बेबी होगा, उसको नहीं होगा, जो उसका बेबी होगा, जो उसका बेबी होगा उसको स्पाइना बाइफिडा होगा। स्पाइना बाइफिडा हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे नर्वस सिस्टम में, ठीक हो गया। तो ये आपने याद रखना है कि अगर एक फीमेल है और वो प्रेग्नेंट है और अगर उसमें फोलिक एसिड की कमी हो जाती है तो आपने उसको उसको क्या आ सकता है, उसको न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट आ सकता है, उसको सीएनएस डिफेक्ट आ सकता है, ठीक हो गया। तो बहुत आसान सी बात है, इसलिए आपने मतलब कोई भी, मैंने आपको बताया भी था कि अगर कोई भी फीमेल प्रेगनेंसी प्लान कर रही है या कोई कपल प्रेगनेंसी प्लान कर रहा है तो आपने उसको तीन महीने पहले क्या कराना शुरू क्या शुरू कराना है, फोलिक एसिड शुरू कराना है, ठीक है। उसको तीन महीने पहले आपने रोज एक टैबलेट देनी है फोलिक एसिड की, और फिर उसको ये वाले मसले नहीं होंगे। ओके जी, हम आगे चलते हैं, टाइम कम है हमारे पास, जल्दी से हम इसको खत्म करें। तो आपने याद रखना है कि it is covered by peritoneum, और इसकी एसोसिएशन किसके किसके साथ है, थर्टीन और एटीन के साथ, और बैकविडमैन सिंड्रोम और स्ट्रक्चरल अबनॉर्मेलिटीज, मतलब कि अगर मेल है उसको सीरियस प्रॉब्लम है, उसको जीआई प्रॉब्लम है, उसको जेनेटिक जेनिटो यूरिनरी प्रॉब्लम है या उसको न्यूरो ट्यूब डिफेक्ट है, तो उसमें क्या हो सकता है, उसमें ये सारे मसले मसाइल हो सकते हैं।
ओके जी, हम आगे चलते हैं। अब आप कहते हैं कि यार हमें ये तो समझ आ गया, लेकिन हमें Gastroschisis के बारे में भी जरा बता दें। तो जो Gastroschisis होता है ये क्या होता है? Gastroschisis, Gastroschisis को जरा हम समझ लेते हैं। अब जो Gastroschisis होता है इसमें और omphalocele में बड़ा बहुत माइनर सा फर्क है। उस माइनर फर्क को आपने समझना है। म-, फर्क को आपने समझ लिया तो समझ लिया आपकी जिंदगी आसान हो जाएगी। वो क्या है, इसकी हम पहले डेफिनेशन लिखते हैं, फिर मैं आपको इसकी पिक्चर दिखाता हूँ। It is extrusion of, it is extrusion, extrusion का मतलब होता है बाहर निकल जाना। एक्सट्रूजन ऑफ एब्डोमिनल कंटेंट, कि जो पेट का मटेरियल है, जो एब्डोमिनल कंटेंट है, अगर वो बाहर निकल जाए, एब्डोमिनल कंटेंट, एब्डोमिनल कंटेंट, यहाँ पे सबसे, सबने यहाँ पे कंफ्यूज हो जाना है, इसलिए इसको जरा कान खोल के सुनो। Extrusion of abdominal content through, किसके रास्ते? Through, through abdominal fold, through abdominal fold. और एब्डोमिनल फोल्ड का दूसरा नाम मैंने क्या बताया था? एब्डोमिनल फोल्ड का दूसरा नाम क्या होता है? लेटरल फोल्ड, मतलब कि लेटरल फोल्ड या फिर एब्डोमिनल फोल्ड के रास्ते में म-, इसके अंदर से अगर को-, जो एब्डोमिनल कंटेंट है वो अगर गुजर जाए, अगर इसके अंदर से बाहर निकल आए, तो इसको हम क्या कहते हैं? Gastroschisis कहते हैं। अभी जो हमने पहले पढ़ा उसमें था कि जो आपका, अ, लेटरल फोल्ड है वो अम्बिलिकल रिंग के साथ फ्यूज नहीं होता, इसको मिक्स नहीं करना काइंडली। जो आपका Gastroschisis है इसमें क्या होता है, इसमें जो लेटरल फोल्ड के अंदर से गुजर जाता है, इन अंदर से बाहर निकल आता है, क्योंकि जो लेटरल फोल्ड होता है वो सही तरह डेवलप नहीं हुआ होता। तो लेटरल फोल्ड या एब्डोमिनल फोल्ड के अगर अंदर से क्या गुजर जाए, जो आपका एब्डोमिनल कंटेंट है वो बाहर निकल आए, तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं Gastroschisis। इसको हम क्या कहते हैं? Gastroschisis कहते हैं। और ये मोस्टली, ये ज्यादातर बच्चों में क्या होता है, जो, अ, नाफ होती है, नाफ के दाएं जानिब होता है। Typically it is typically right of umbilicus, it is typically right of umbilicus. जो बच्चे, जब बच्चा पैदा होगा, जब बच्चा पैदा होगा तो जब आप उसकी नाफ देखोगे तो नाफ के दाईं जाना मतलब राइट साइड में आपको बाहर एक ना मटेरियल निकला, निकलता हुआ नजर आएगा, मटेरियल नहीं मतलब एब्डोमिनल कंटेंट बाहर नजर आएगा। तो आप कहोगे कि इसको क्या है, इसको Gastroschisis है, इसको क्या है, Gastroschisis है। अब आप कहते हैं कि यार ये हुआ क्यों है, तो आपने याद रखना है कि इसको मैं रेड से लिख देता हूं कि इट इज हर्निएशन। हर्निएशन का मतलब क्या होता है? हर्निएशन का मतलब होता है बाहर निकलना, प्रोट्रूजन, ठीक है। हर्निएशन का मतलब क्या होता है, फर्ज करो ये क्या है, एक वॉल है, तो अगर इ-, इस, इसके, इससे कोई चीज बाहर निकली हुई है तो इसको हम कहते हैं हर्निए, हर्नी, हर्निया हुआ पड़ा इसको, ठीक है। तो हम इसको पढ़ेंगे आगे जाके। फिलहाल आज पहला लेक्चर है तो मैं आप बहुत स्लो स्लो इसलिए पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ आए और आपकी बेस बन जाए, ठीक है। आगे बहुत ही इंटरेस्टिंग सिस्टम है, आपको काफी मजा आएगा पढ़ के। ओके, अब इट इज हर्निएशन, ठीक है। तो हर्निएशन थ्रू लेटरल फोल्ड, इसमें क्या होती है, हर्निएशन होती है। इसमें क्या होती है जी, हर्निएशन होती है, मतलब कि जो एब्डोमिनल कंटेंट है वो बाहर निकला होता है थ्रू किसके रास्ते से, through lateral fold, through lateral fold कह लो या एब्डोमिनल फोल्ड कह लो, बात एक ही है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। अब दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात है जो आपने रट्टा मारना, जिसको, जिसको, जिसको आपने अपने दिमागों पे लिखना है, दैट इज के it is not covered by, it is not, ये क्या है, ये not covered by, it is not covered by any cavity. ये किसी भी कैविटी से कवर्ड नहीं होता। कैविटी कौन कौन सी हो सकती है? कैविटी यहाँ तो कौन सी हो सकती है? पेरिटोनियम। तो ये पेरिटोनियम से भी कवर्ड नहीं होता। ये जो आपका Gastroschisis है ये पेरिटोनियम से कवर नहीं होता। उसके अलावा उसके अलावा एक और कैविटी होती है जिसको हम कहते हैं एमनियोन। मैंने आपको रिप्रोडक्टिव अभी अभी मैंने हमने पढ़ा है और आपको पता होगा हमने दो तरह की कैविटीज पढ़ी थी, एक होती थी एमनियोन और एक क्या होती थी कोरियोन। जो एमनियोन होती है, एमनियोन बेबी को सराउंड करती है, और जो कोरियोन होती है, कोरियोन उससे बाहर वाली लेयर होती है, इसको हमने बड़ी डिटेल में पढ़ा था। ठीक हो गया। तो आपने याद रखना है कि इसमें क्या होगा कि it is not covered by any cavity, इसमें कोई कैविटी नहीं होती, ना कोई पेरिटोनियम होती है और ना कोई एमनियोन होती है, और ये बिल्कुल नंगा पड़ा होता है। इट इज, ये मतलब नेकेड होता है बिल्कुल, ठीक है। और जाहिर बात है अगर ये नेकेड है तो ये क्या होगा, ये मतलब इसके ये ड्राई हो जाएगा, जो उसका होगा अपना जितना भी कंटेंट होगा वो जल्दी से डेड हो जाएगा। ठीक हो गया। तो आपने ये चीजें याद रखनी है। Gastroschisis में भी हर्निएशन होती है जी, Gastroschisis में भी हर्निएशन होती है, वही तो मैं बता रहा हूँ कि हर्निएशन किसमें होती है, Gastroschisis में होती है हर्निएशन। ठीक है, मतलब कि जो आपका लेटरल फोल्ड होता है उसके अंदर से निकला होता है बाहर। मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ फिर आपको उसकी समझ आएगी। ठीक है, तो कहाँ गया हमारा Gastroschisis, ये आ गया। ठीक है, तो ये बहुत अच्छी डायग्राम एक बुक से मैंने उठाई है, तो आप इसको जरा देख लें अच्छे तरीके से। जो Gastroschisis होता है इसमें उसने ये भी दिखाया हुआ है, आप यहाँ पे पहले गौर करें कि ये क्या है, ये आपकी है जी, अल्लाह भला करे, ये क्या है, एब्डोमिनल कैविटी है, और इसके दरमियान में से क्या निकला हुआ है, इसके दरमियान में से जो उसकी इंटेस्टाइन थी, जो उसकी जितना भी एब्डोमिनल कंटेंट था वो बाहर निकला हुआ है, जितना भी एब्डोमिनल कंटेंट था वो क्या निकला हुआ है, बाहर निकला हुआ है। तो ये क्या है, इसकी Gastroschisis हुई पड़ी है उसको। उसके अलावा उसने आपको बेबी भी दिखाया हुआ है कि ये देखो उसकी जो इंटेस्टाइन है वो क्या पड़ी हुई है, नेकेड है। ठीक है, वो क्या है, नेकेड है, मतलब कि उसके ऊपर कोई मेम्ब्रेन नहीं है। This is Gastroschisis. लेकिन अगर एक सैक हो, अगर इसके ऊपर एक मेम्ब्रेन होती, अगर इसके ऊपर एक मेम्ब्रेन होती तो इसको हम क्या कहते, इसको हम कहते Omphalocele. तो अब जल्दी से आप इसको रिवाइज करें। अगर तो मेम्ब्रेन होगी, अगर मेम्ब्रेन होगी तो इसको हम कहेंगे Omphalocele. Omphalocele क्यों होती है? क्योंकि जो आपकी लेटरल फोल्ड होता है उसने माइग्रेट करना होता है अम्बिलिकल रिंग के साथ, अगर वो माइग्रेट ना करे तो क्या हो जाता है, अम्बिलिकल Omphalocele हो जाता है। और Omphalocele में आपको हमेशा जो कंटेंट मिलेगा it will be surrounded by membrane, it will be surrounded by membrane. Okay, लेकिन जो Gastroschisis होती है, Gastroschisis में आपकी जो Ventral wall है वो सही बनती है, लेकिन जो आपका एब्डोमिनल फोल्ड होता है, जो जिसने Ventral wall बनानी थी उसमें कोई मसला आ जाता है और उसके दरमियान में से क्या गुजर जाता है, उसके दरमियान में से जितना भी आपका जो एब्डोमिनल कंटेंट है वो बाहर आ जाता है। तो उसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं Gastroschisis। सिर्फ आपने इतना याद रखना है, इससे ज्यादा डिटेल करने की कोई जरूरत नहीं है, आपकी पीडियाट्रिक्स भी हो जाएगी और आपके बाकी सारे मामलात भी हो जाएंगे इंशाल्लाह। ठीक हो गया। तो मुझे जरा शाबाश जल्दी से बताएं कि आपको ये Ventral Wall Defect समझ आया है। बहुत आसान है, इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है और आसान सी बातें हैं। और आ, मैं जिन स्टूडेंट ने अभी नया ज्वाइन किया मैं उनको बता दूं कि अगर आप आ, मतलब मुझे आंसर करना चाहते हैं या आप आपको अगर समझ आ रही है तो काइंडली आप जो मेरे नाम वाला पार्टिसिपेंट है आप उस पर मैसेज करें, pioneermedicose वाले पे मैसेज नहीं करना क्योंकि वो सारा गड़बड़ हो जाएगी, वो स्क्रीन शेयर हो रही है, मुझे शो नहीं होंगे। चलें जी, डॉक्टर समीना, डॉक्टर हादी और डॉक्टर आयशा साहब को तकरीबन समझ आ चुकी है, तो इसको जरा हम बाद में रिवाइज भी कर लेंगे एक दफा, और I hope कि आपको मेरी बातें समझ आ रही हैं। हम आगे चलते हैं।
अब हम आगे चलते हैं और अब हम बात करते हैं कि यार अच्छा हमें ये तो समझ आ गया, अब अगले पेज पे चलें जहां पे क्या लिखा हुआ है, जहां पे लिखा हुआ है Tracheo esophageal fistula, ठीक है, जहां बल्कि एक टॉपिक रह गया, उसको हम कहते हैं कंजेनाइटल, ठीक है। कंजेनाइटल का मतलब क्या आता है, कंजेनाइटल का मतलब क्या होता है, पैदाइशी। कंजेनाइटल का मतलब क्या होता है, पैदाइशी। Congenital umblical hernia, ठीक है। कंजेनाइटल का मतलब क्या होता है, पैदाइशी। अम्बिलिकल का मतलब क्या होता है, आपकी अम्बिलिकस, मतलब कि जो आपकी नाफ है, और हर्निया का मतलब क्या होता है, आउट ग्रोथ के हर्निया के कोई चीज बाहर निकली हुई है, प्रोट्रूजन, ठीक है, प्रोट्रूजन है, ठीक है, प्रोट्रूजन है, congenital umbilical hernia, ठीक है। कंजेनाइटल का मतलब होता है पैदाइशी, अम्बिलिकल का मतलब क्या होता है, अम्बिलिकस जो आपकी नाफ है, और हर्निया का मतलब क्या होता है, हर्निया का मतलब क्या होता है कि प्रोट्रूजन है, ठीक है, क्या है जी, प्रोट्रूजन है। अ, भाई लिटिल बिट डिफरेंस बत, बताएं, बेशक लास्ट पर बता देना। ओके मैं बताता हूँ, बताता हूँ आपको। देखिए अब इसमें आपने क्या याद रखना है, आपने अक्सर देखा होगा, यह बड़ी कॉमन सी चीज है, आपने जो छोटे बच्चों को अगर देखा होगा जो अभी महीने के हुए हैं या अभी पंद्रह दिन के हैं या दस दिन के हैं, तो आपने उनमें देखा होगा कि जो उनकी नाफ होती है ना, मतलब जो उनकी अम्बिलिकस होती है वो थोड़ी सी स्वेल हुई होती है, वो बाहर से निक, बाहर निकली होती है, तो it is umbilical hernia, और ये फिजियोलॉजिकल है, ठीक है, ये क्या है, एक फिजियोलॉजिकल है। इसकी तरह हम थ्योरी लिखते हैं, फिर मैं आपको ना इसकी आपकी बुक पे पिक्चर भी बनी हुई है तो आप इसकी पिक्चर भी देख सकते हो, लेकिन मैं आपको पहले इसकी थ्योरी लिखवाता हूँ। देखो इसका सबसे पहले तो हम ये सीखते हैं कि इसका जो मरीज होगा, मतलब आपके पास जो मरीज होगा वो किस तरह प्रेजेंट होगा। तो आपके पास मरीज आएगा और उसके जो पेरेंट्स होंगे वो कहेंगे कि डॉक्टर साहब जब हमारा बच्चा रोता है, ठीक है, जब बच्चा क्या करता है, रोता है, जब बच्चा बहुत ज्यादा रोता है तो क्या होता है, इसकी जो नाफ है वो स्वेल कर जाती है, जो इसकी नाफ है उसका साइज बढ़ जाता है। तो आपने याद रखना है जब बच्चा रोएगा तो क्या होगा, उसका इंक्रीज एब्डोमिनल प्रेशर, उसके पेट में प्रेशर बढ़ेगा। जाहिर बात है जब बेचारा वो रोएगा तो क्या होगा, एब्डोमिनल प्रेशर इंक्रीज होगा, एब्डोमिनल प्रेशर क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो उसमें क्या होगा, इंक्रीज एब्डोमिनल प्रेशर, इंक्रीज क्या होगा, एब्डोमिनल प्रेशर। ओके, जब एब्डोमिनल प्रेशर इंक्रीज होगा तो इसमें होता क्या है, पहले हम पहले ये सीख लेते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ। इसमें होता है कि फेलियर ऑफ, इसकी डेफिनेशन ये है कि failure of failure of umbilical ring, ठीक है, जो अम्बिलिकल रिंग है, failure of umbilical ring to close after physiological herniation. देखो मैं आपको बताता हूँ, जब हम सारे माँ के पेट में थे तो फर्ज करो ये क्या है, हमारी नाफ है, ठीक है, ये क्या अम्बिलिकल रिंग है। तो जो हमारी जो हमारी क्या थी, जो हमारी इंटेस्टाइन थी, इंटेस्टाइन की ना थोड़ी सी हर्निएशन हुई थी, किसमें किसमें हुई थी, हमारी अम्बिलिकस में, हमारी नाफ में। तो ये एक फिजियोलॉजिकल है, ये हर बंदे में हुआ था। लेकिन जब हम पैदा हुए तो क्या हुआ, जो हमारी अम्बिलिकल रिंग थी ये क्लोज हो गई। जब हमारी अम्बिलिकल रिंग क्लोज हुई तो क्या हुआ, ये जो हर्निएशन थी ये भी खत्म हो गई। दोबारा सुने, जब हम बच्चे थे तो फर्ज करो ये क्या है, हमारी नाफ है, तो जो फर्ज करो यहाँ से क्या गुजर रही है, इंटेस्टाइन गुजर रही है। अब इंटेस्टाइन क्या करेगी, इंटेस्टाइन थोड़ी सी इसके अंदर घुसी हुई थी, ठीक है, ये सब सब में था। लेकिन जैसे ही हम पैदा हुए, जैसे ही हम पैदा हुए क्या हुआ, जो हमारी अम्बिलिकल रिंग थी वो क्लोज हुई। जब अम्बिलिकल रिंग क्लोज हुई तो ये हर्निएशन भी खत्म हो गई। लेकिन फर्ज करो एक बच्चा है और वो उसकी किस्मत ही खराब है, उसमें क्या है, it is failure of umbilical cord umbilical ring, कि अगर जो अम्बिलिकल रिंग है, अगर जो अम्बिलिकल रिंग है उसमें क्या है, अगर अम्बिलिकल रिंग टू क्लोज, अगर वो क्लोज ना हो after physiological herniation, umbilical ring to close, अगर जो अम्बिलिकल रिंग है अगर वो क्लोज ना हो आफ्टर आफ्टर फिजियोलॉजिकल हर्निएशन, कि जो सबके अंदर क्या होती है, फिजियोलॉजिकल हर्निएशन होती है। उसके बाद अम्बिलिकल रिंग ने क्लोज होना था, अगर वो क्लोज ना हो तो क्या होगा, जब बच्चा पैदा भी हो जाएगा तो उसकी जो नाफ होगी वो हमें सूजी सूजी सी नजर आएगी, बड़ी बड़ी सी नजर आएगी। आप अपनी बुक पे देखें, बुक पे बड़ी अच्छी डायग्राम बनी हुई है, ठीक है। तो फिजियोलॉजिकल हर्निएशन के बाद अगर उसकी अम्बिलिकल रिंग क्या हो, अगर वो क्लोज ना हो, अगर वो क्लोज ना हो तो उसको क्या आ जाएगा, Congenital umblical hernia. आप कहते हैं कि यार ये बहुत मुश्किल है, हम इसको आसान लफ्जों में याद रखना चाहते हैं, तो हमारी ये हमेशा से यही कोशिश होती है कि हम चीजों को बिल्कुल सिंपल रखते हैं। तो मैं आपको सिंपल करके बताता हूँ कि आपके पास एक पेशेंट आएगा, वो कहेगा कि डॉक्टर साहब कि जो मेरा बेबी है ये अभी नया नया पैदा हुआ है और जब ये रोता है ना तो इसकी जो नाफ है वो बड़ी स्वेल कर जाती है। तो आप कहेंगे कि यार इसको ना Congenital umblical hernia है, तो आप उसको कहोगे कि यार इसका कोई खास ट्रीटमेंट नहीं है, कोई खतरे वाली बात नहीं है, ये स्पॉन्टेनियसली रिजॉल्व हो जाएगा, ये खुद ब खुद क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। तो it will resolve spontaneously. तो ये आपने अक्सर बच्चों में देखा होगा, स्पॉन्टेनियसली क्या हो जाता है, रिजॉल्व हो जाता है और इसमें कोई भी खास मसला नहीं आता, ठीक हो गया। And it is small defect usually close spontaneously और इसमें कोई भी मसला नहीं आता। ओके जी, अब आई होप कि आपको ये मेरी बात समझ आ गई और इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम आगे चलते हैं और आगे आपका है जी most important topic, most important topic that is tracheo esophageal fistula. Tracheo का मतलब क्या होगा, ट्रैकिया, जो आपकी सांस की नाली है। एसोफिजियल का मतलब क्या होगा, एसोफेगस, ठीक है। एसोफिजियल, एसोफिजियल का मतलब क्या होगा, एसोफेगस। तो आपने उसने लिखा हुआ है ट्रेको ट्रेकियो एसोफिजियल फिस्टुलाज, ठीक है। तो सबसे पहले हम फिस्टुला की डेफिनेशन लिखते हैं। अब फिस्टुला को आपने याद कैसे रखना है, देखो जो आपकी फिस्टुला है, फिस्टुला को आपने किस तरह याद रखना है। जो fistula it is abnormal connection. Fistula क्या होता है, दो ऑर्गन के दरमियान अगर अबनॉर्मल कनेक्शन हो तो इसको हम कहते हैं फिस्टुला। इसको हम क्या कहते हैं जी, फिस्टुला कहते हैं। अब किसी भी अगर दो ऑर्गन के दरमियान कोई अबनॉर्मल कनेक्शन है तो उसको, उसको हम कहते हैं फिस्टुला, फिस्टुला। अब ट्रेकियो का मतलब क्या है, हमारी सांस की नाली। एसोफिजियल का मतलब क्या है, हमारी खुराक की नाली। तो इनके दरमियान, इनके दरमियान अगर अबनॉर्मल कनेक्शन होगा, अगर इनके दरमियान अबनॉर्मल कनेक्शन होगा तो इसको हम कहेंगे ट्रेकियो एसोफिजियल फिस्टुला। इसको हम क्या कहेंगे, ट्रेकियो एसोफिजियल फिस्टुला। अभी एक और वर्ड हम सीखेंगे, उसको हम कहते हैं एट्रेजिया, ठीक है। एट्रेजिया का मतलब क्या होता है, एट्रेजिया का मतलब होता है ब्लॉकेज, ठीक है। सिंपल आप याद रखें, इसका मतलब होता है ब्लॉकेज। इसका क्या मतलब होता है, ब्लॉकेज। जहां पे भी एट्रेजिया लफ्ज आ जाए आपने कहना है कि यार ये चीज ब्लॉक है, ये चीज बंद है, ठीक है। तो फर्ज करो हम कर, फर्ज करें कि ये क्या है, एक नाली है, ठीक है। ये क्या है, एक नाली है। और आपको पता है कि जो वेसल होती है इसके जो अंदर वाली स्पेस होती है इसको हम क्या कहते हैं, ल्यूमन कहते हैं। तो फर्ज करें जो एक वेसल है उसका अगर जो ल्यूमन है वो क्लोज है तो इसको हम कहेंगे कि इसका क्या हुआ पड़ा है, इसका जो एट्रेजिया, इसका क्या हो गया, इसका एट्रेजिया हो गया। तो आपने याद रखना है दो वर्ड है। फिस्टुला का मतलब होता है दो ऑर्गन्स के दरमियान कोई भी अबनॉर्मल कनेक्शन, और एट्रेजिया का मतलब क्या होता है, ब्लॉकेज, ठीक है। अब जो एट्रेजिया होता है उसका मतलब क्या होता है जी, ब्लॉकेज होता है। तो अब हम इसको जरा पढ़ते हैं। अब आपने याद रखना है कि जो मोस्ट कॉमन है, जो अस्सी फीसद बच्चे हैं उनमें क्या मसला होता है, जो अस्सी फीसद बच्चे हैं उनमें क्या होता है कि फर्ज करो हम एक डायग्राम बनाते हैं।
फर्ज करो ये मैं, ये क्या है, आपकी विंड पाइप है, जो बेबी है उसका ये क्या है जी, फर्ज करो ये उसका ट्रैकिया है, ठीक है, मतलब ये ट्रैकिया और नीचे उसके ब्रोंकाई है। इसके साथ से हम बना लेते हैं किसी और कलर से कि ये क्या है, उसकी एसोफेगस है, ठीक है, ये क्या है, उसकी एसोफेगस है। अब ये क्या है, उसकी एसोफेगस है। अब होगा क्या, तो ये नॉर्मल है, लेकिन फर्ज करो हम ऐसा करते हैं, हम ऐसा करते हैं कि इनके दरमियान क्या है, फर्ज करो कि ये जो आपकी एसोफेगस है, ये कुछ, ये किस, जो एसोफेगस है वो निकल रही है, किससे निकल रही है, ट्रेकिया से निकल रही है, और जो आपकी पहले वाला जो प्रॉक्सिमल एसोफेगस है वो आगे से बंद है, ठीक है, जो प्रॉक्सिमल एसोफेगस है उसका एट्रेजिया हो गया, इस, इसको हम कहेंगे ई ए, ठीक है, एट्रेजिया, एसोफेजियल एट्रेजिया, मतलब कि जो हमारी खुराक की नाली है वो बंद है। और जो दूसरे नंबर पर उसने लिखा हुआ है T E F, T E F का मतलब क्या है, ट्रेकियो एसोफेजियल फिस्टुला, इसको हम कहेंगे डिस्टल ट्रेकियो एसोफेजियल फिस्टुला, कि जो हमारी एसोफेगस है डिस्टली वो किससे निकल रही है, वो निकल रही है किससे, ट्रैकिया से, किससे निकल रही है, ट्रैकिया से, तो इसको हम कहेंगे ट्रेकियो ट्रेकियो एसोफेजियल फिस्टुला। और ये किन में होता है, ये अस्सी फीसद बच्चों में यही मसला होता है। जो अस्सी फीसद बच्चे होते हैं इन मसाइल के, उनमें सबसे कॉमन क्या होता है कि जो, जो उनकी खुराक की नाली होती है वो बंद होती है, और जो खुराक की नाली का डिस्टल पार्ट होता है, जो मतलब दूर वाला हिस्सा होता है, वो निकल रहा होता है, कहाँ से निकल रहा होता है, ट्रेकिया से। तो इसको ये मोस्ट कॉमन है और ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप NLE की तैयारी कर रहे हो तो आपसे यही इंशाल्लाह एमसीक्यूज पूछा जाएगा अगर इसमें से आता है, ठीक है। तो ये आपने चीज याद रखनी है, बहुत आसान सी बात है। अब हम इसमें कहते हैं कि यार इसमें होगा क्या, जो मोस्ट कॉमन है, इसमें मोस्ट कॉमन आपकी बुक पे भी डायग्राम बनी हुई है, तो मोस्ट कॉमन क्या है इसमें, अट्रेजिया है, ठीक है। अट्रेजिया किसका होगा कि जो आपका ल्यूमन होगा वो ब्लॉक होगा, ठीक है, जो ल्यूमन होगा वो क्या होगा, ब्लॉक होगा, मतलब कि जो हमारी एसोफेगस होगी वो क्या होगी, ब्लॉक होगी। एंड एसोफिजियल अट्रेजिया मतलब जो मोस्ट कॉमन है, जो सबसे ज्यादा बच्चों में होता है, वो क्या होता है कि उसकी जो खुराक की नाली होती है वो ब्लॉक होती है। एसोफिजियल अट्रेजिया, एसोफिजियल अट्रेजिया उसकी क्या होगी, मतलब कि जो उसकी खुराक की नाली होगी वो क्या होगी, बंद होगी। प्लस उसके साथ क्या होगा कि डिस्टल, उसको क्या होगा, distal track, distal tracheo esophageal, tracheo esophageal fistula, कि जो उसकी आ, मतलब आ, होगी एसोफेगस वो उससे निकल रही होगी किससे, ट्रैकिया से, tracheo esophageal fistula, tracheo esophageal fistula, ठीक हो गया। तो ये बहुत आसान सी बात है, इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है। और फिस्टुला का मतलब ही क्या होता है, अब नॉर्मल कनेक्शन, नॉर्मल कनेक्शन। अब आप कहते हैं, अब यहां से आपका इंटरेस्ट डेवलप होगा, ठीक हो गया। तो अब हम जरा इसको सीखते हैं। देखो यहाँ पे गौर करना है आपने, जो मरीज होगा, जो पेशेंट होगा, वो आपके सामने किस तरह लाया जाएगा, ठीक है। तो जो मरीज की प्रेजेंटेशन होगी, मरीज की मेन की प्रेजेंटेशन कैसी होगी, आपने कहना है कि जो वो होगा पॉलीहाइड्रोमनियस होगा। अब पॉलीहाइड्रोमनियस, अभी अभी हमने रिप्रोडक्टिव सिस्टम खत्म किया है तो आपको पता होगा कि पॉलीहाइड्रोमनियस क्या होता है, कि अगर क्या हो, अगर क्या हो मोर देन 25 सेंटीमीटर क्या हो, एमनियोटिक फ्लूइड हो। अगर एमनियोटिक फ्लूइड हमारा मोर देन 25 सेंटीमीटर है तो इसको हम कहते हैं कि इसको क्या है, पॉलीहाइड्रोमनियस है, कि मतलब जो बेबी था, जो उसमें जो उस जब वो प्लेसेंटा में था तो प्लेसेंटा में जो एमनियोटिक फ्लूइड है वो बहुत ज्यादा है, जो प्लेसेंटा में एमनियोटिक फ्लूइड है वो क्या है, बहुत ज्यादा है। अब आप सोच रहे होंगे कि यार ये क्यों ज्यादा हो गया है, मतलब मसला जो बेबी को है, बेबी को मसला है, लेकिन उसमें पॉलीहाइड्रोमनियस क्यों हो गया, तो इसको जरा मैं समझा देता हूँ। देखो मैंने आपको बताया था रिप्रोडक्टिव सिस्टम में कि जब हम माँ के पेट में थे तो हम अपना ही पेशाब पीते रहे हैं, ठीक है, हम अपना यूरिन ड्रिंक करते थे, पहले हम यूरिन करते थे और वही हम दोबारा ड्रिंक करते थे और उससे हमारी लंग्स मैच्योर होती थी, ठीक है। तो अब फर्ज करो एक बेबी है और उसके क्या है, उसकी जो ओसोफेगस है वो क्या है, आगे से बंद है, एसोफेजियल एट्रेजिया है, उसकी क्या है, एसोफेजियल एट्रेजिया है। तो जाहिर बात है कि वो अब, जो एमनियोटिक फ्लूइड होगा उसको नहीं पी पाएगा। जब एमनियोटिक फ्लूइड वो नहीं पिएगा और वो यूरिन पे यूरिन करेगा, मतलब कि उसकी किडनी काम करेगी, एमनियोटिक फ्लूइड बनेगा, लेकिन क्या होगा कि वो एमनियोटिक फ्लूइड को ड्रिंक नहीं कर पाएगा। जब वो एमनियोटिक फ्लूइड को ड्रिंक नहीं कर पाएगा तो क्या होगा, जब एमनियोटिक फ्लूइड को वो ड्रिंक नहीं कर पाएगा तो क्या होगा, उसको पॉलीहाइड्रोमनियस हो जाएगा। जो प्लेसेंटा होगा उसमें जो एमनियोटिक फ्लूइड होगा वो हद से ज्यादा हो जाएगा, ठीक हो गया। तो ये हमने रिप्रोडक्टिव में पढ़ा था, और अगर आपको इसकी नहीं समझ आ रही तो इस, इसका मतलब है कि आपने ये पहले नहीं पढ़ा हुआ, तो हमारा यूट्यूब पे एक लेक्चर है पोर्टर सीक्वेंस में, आप पोर्टर सीक्वेंस देखो, आपको इंशाल्लाह ये सारा समझ आ जाएगा कि उसको पॉलीहाइड्रोमनियस क्यों हो रहा है और उसको ओलिगोहाइड्रोमनियस क्यों होता है। ओके, उसके बाद है जी पॉलीहाइड्रोमनियस इन यूट्रो, पुल उसको क्या होगा, पुल पॉलीहाइड्रोमनियस इन यूट्रो होगा। क्यों? क्योंकि वो जो एमनियोटिक फ्लूइड है उसको वो निगल नहीं पा रहा, उसको स्वेलो नहीं कर पा रहा। उसके बाद है कि अगर वो क्या होगा, न्यूनेट होगा, मतलब अगर आपके पास एक बच्चा लाया जाता है और वो क्या है, न्यूनेट है। और मुझे शाबाश जरा जल्दी से ये बता दें कि हम न्यूनेट किसको कहते हैं, कौन से बेबी को हम न्यूनेट कहते हैं, कौन से बेबी को हम इन्फेंट कहते हैं, जी जल्दी बताएं जरा। जी डॉक्टर खिजर हयात, डॉक्टर काशिफ, डॉक्टर अदनान और डॉक्टर समीना तकरीबन सारे सही बता रहे हैं कि जो नियोनेट होता है, जो नियोनेट होता है वो जो एक महीने का बच्चा होता है या एक महीने से जो छोटा बच्चा होता है उसको हम नियोनेट कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, नियोनेट कहते हैं। और एक ऐसा बच्चा जो कि एक साल का होता है, ठीक है, एक बच्चा अगर एक साल का है या उससे छोटा है तो उसको हम क्या कहते हैं, इन्फेंट कहते हैं। तो अब न्यूनेट क्या होगा, न्यूनेट क्या होगा, एक महीने तक, एक महीने तक वो क्या होगा, न्यूनेट होगा। अब अगर एक न्यूनेट है तो उसमें क्या मसला होगा, अगर उस न्यूनेट है तो उसमें क्या मसला होगा, तो इसको जरा समझ लें कि न्यूनेट आपके पास लाया जाएगा ड्रूल, ठीक है, ड्रूल, ड्रूलिंग का मतलब पता है किसी को, ड्रूल का मतलब पता है किसी को? देखो मैं आपको बताता हूँ, इसके आगे लिखें, ड्रूलिंग का मतलब क्या होता है, ड्रूलिंग का मतलब होता है कि जो बेबी होगा वो ड्रॉप करेगा, ड्रॉपिंग, ड्रॉपिंग ऑफ सलाइवा, कि उसके मुंह से ना आ, आ, मतलब सलाइवा निकल रहा होगा, ड्रोपिंग ऑफ सलाइवा, ठीक है। जिस तरह आपने देखा होगा कि जो डॉगी होते हैं, मतलब डॉग्स होते हैं, उनमें भी वो सलाइवा निकल रहा होता है, तो वो जो डॉग्स होते हैं वो क्या कर रहे होते हैं, ड्रूपिंग कर रहे होते हैं। तो ड्रूपिंग का मतलब क्या होता है कि अगर किसी पेशेंट के मुंह से काफी ज्यादा सलाइवा निकल रहा है तो इसको हम कहते हैं ड्रूपिंग। तो जो बेबी होगा उसमें ड्रूपिंग होगी और एक्सेसिव ड्रूपिंग होगी, उसका उसका जो सलाइवा होगा वो बाहर निकल रहा होगा। उसके अलावा दूसरे नंबर पे आपने एक, एक वर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है चौक, ठीक है। चौक का मतलब किसी को पता है, चौक का मतलब क्या होता है? चौक के आगे लिखें, चौक के आगे लिखें दम घुटता है, ठीक है, दम घुट जाना। हम कहते हैं ना कि यार मेरा दम घुट रहा है, ठीक, इसको हम कहते हैं चौकिंग। इसको हम क्या कहते हैं, चौक कर देना, मतलब कि फर्ज करें हम कोई ऐसी चीज खाते हैं और जो हमारे गले में अटक जाती है, तो जो हमारा गला है वो चौक अप हो गया, तो हमारा दम घुटेगा, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं चौक, मतलब कि इसके आगे लिख लें जो चौक है, चौक का मतलब होता है एक्सेसिव, एक्सेसिव शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, कि अगर आपको बहुत शदीद मतलब सांस की कमी हो जाए तो इसको हम कहते हैं चौक हो गया पेशेंट, ठीक है। चौक, जो बेबी होगा उसको कभी कभी सांस नहीं आएगा, वो क्या करेगा, ड्रूल करेगा, उसको चौकिंग होगी और उसको क्या होगा कि उसको जैसे बेबी आप मतलब आप जो उसके पेरेंट्स होंगे वो आपको बताएंगे कि डॉक्टर साहब जब हमने इसको माँ ने इसकी दूध पिलाया था तो इसने फौरन उल्टी कर दी थी, जैसे ही इसने फीड किया था, मतलब जैसे ही उसने फर्स्ट फीड किया था, जैसे ही उसने पहली दफा दूध पिया था तो इसने फौरन क्या कर दी थी, वॉमिटिंग कर दी थी। तो जाहिर बात है वो वॉमिटिंग ही करेगा कि जब उसका जो खुराक की नाली है वही बांधा तो फिर जो दूध होगा वह कहाँ जाएगा, वो बाहर ही आएगा। तो उस जब उसने पहली दफा क्या खाया था, कुछ खाया था तो या कुछ पिया था, खाया तो खैर क्या होगा, उसने जब माँ का दूध पिया था तो उसने फौरन क्या कर दी थी, वॉमिटिंग कर दी थी। और बेबी होगा उसको सांस नहीं सही इतना आ रहा होगा, और जो बेबी होगा उसका जो सलाइवा होगा वो बाहर निकल रहा होगा, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं ड्रूलिंग, ठीक हो गया, इसको हम कहते हैं ड्रूलिंग। तो जो मरीज होगा वो आपके इस इन सिम्टम्स के साथ आपके सामने लाया जाएगा। अब आप कहते हैं कि यार अच्छा हमें ये तो समझ आ गया है, लेकिन हम इसकी और कौन कौन सी टाइप्स हैं, तो इस।